हम तैयार हैं कि पंचायत चुनाव के लिए एक घंटे का भी इंतजार नहीं करना है, एक इंच भी आरक्षण में बदलाव नहीं हो।
बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर संशय बरकरार है और इस पर खास बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ खास मेहमान पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी जी हैं। सर, सबसे पहले तो Dtv Bharat में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी जी धन्यवाद।
सर, सवाल लोगों के मन में यही आ रहा है कि संशय अभी भी बरकरार है और स्थितियां परिस्थितियां जैसी बन रही हैं उसमें ये नहीं लगता है कि जो समय सीमा पिछले पंचायती राज की रही है, मतलब पाँच सालों के कार्यकाल की रही है, वो पंद्रह जून को खत्म हो रहा है और उसके बीच में चुनाव हो पाएगा?
नहीं नहीं, देखिए, सरकार की मानसा बड़ा क्लियर है और पहले दिन से हम लोग चाहते हैं कि चुनाव में एक घंटे का भी लेट नहीं हो, क्योंकि राज्य निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग के बीच का वार्ता चल रहा है और जिसकी मध्यस्थता पटना उच्च न्यायालय कर रहा है, तो ये सब चीज़ें वहाँ देखी जा रही है। लेकिन सरकार के स्तर पर हम जिस जिस मानक पर विधानसभा का चुनाव, लोकसभा के मानक पर चुनाव होते हैं, उसके लिए हम तैयार हैं, सारी व्यवस्था के साथ तैयार हैं, प्रशासनिक तौर पर तैयार हैं सारे, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के रूल्स को भी फॉलो करना है, उनको देखते हुए भी हम तैयार हैं। हम बड़ा स्पष्ट हैं, सरकार बड़ा स्पष्ट तौर पर आदरणीय नीतीश कुमार जी का भी निर्देश है कि एक घंटे भी चुनाव को विलंब नहीं करना है, क्योंकि ये लोकतंत्र का तीसरा स्तंभ है। जिस तरह लोकसभा, विधानसभा और उसी तरह पंचायती राज की व्यवस्था है, इसमें हम चुनाव में कोई कोताही नहीं बरत सकते हैं। पूरी तरह संजीदगी से इसको देखा जा रहा है। उच्च न्यायालय के जैसे ही फैसले आते हैं, हम तुरंत निर्णय लेने का काम राज्य निर्वाचन आयोग करेगा।
एक सवाल ये भी उठता है सर कि क्या मतलब केंद्रीय चुनाव आयोग वार्ता कर रहा है या उस तरीके से कुछ बातें निकल कर आ रही हैं कि आखिर क्यों नहीं एनओसी दी जा रही है जिस ईवीएम से चुनाव कराने की बात कही जा रही है?
देखिए, राज्य निर्वाचन आयोग का कहना है कि इस तरह के चुनाव दो स्टेट में हो चुके हैं, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में इसी पूरी प्रक्रिया से चुनाव हुए हैं, तो क्यों नहीं बिहार को हो सकता है ये सारी परिस्थिति। लेकिन अब उच्च न्यायालय इस मामले को देख रहा है। हम तैयार हैं, सरकार, बिहार सरकार पूरी तरह तैयार है कि पंचायत चुनाव के लिए एक घंटे का भी इंतजार नहीं करना है।
मतलब ये माना जाए कि सरकार अपने स्तर पर पूरी तरीके से काम कर रही है कि पंद्रह जून से पहले एक और पंचायती राज का गठन उस तरीके से कर दिया जाए, जो कार्यकाल हैं मुखिया के हो या सरपंच के हो, वो तमाम वो चुनाव होकर।
जी जी एकदम एकदम।
अच्छा, सवाल ये भी उठता है सर कि अगर तय समय में पंचायत चुनाव नहीं हो पाता है, अगर समय सीमा बढ़ जाती है या फिर अब कोविड गाइडलाइन को जैसा कि आप कह रहे हैं कि उसमें भी पालन करना है, उसमें भी समय लग सकता है, या फिर अगर हाईकोर्ट का फैसला राज्य चुनाव आयोग के पक्ष में आता है और ईवीएम बनने के लिए जाता है तो ईवीएम बनने में भी समय लगेगा, तो उस बीच अगर समय सीमा पार होती है तो फिर सरकार किस तरीके से इसको देख रही है?
देखिए, इसमें दो चीज़ है। जिस तरह नगर विकास में एडमिनिस्ट्रेटर बहाल करने की प्रक्रिया है, और पहले भी 2001 के पहले पंचायत राज का जब चुनाव नहीं होता था तो प्रशासनिक तौर पर कार्रवाई की जाती थी।
तो वैसे परिस्थिति में देखा जाएगा, क्योंकि इसमें तो बड़े निर्णय लेने होंगे।
बिल्कुल।
तो जब स्वाभाविक है पंद्रह जून को जब समाप्त हो जाएंगे समय, तो प्रक्रिया कुछ तो अपनाई जाएगी, तो उसका निर्णय लेना अभी बाकी है।
बिल्कुल। बाकी है। एक आखिरी सवाल ये है सर कि अभी राज्य चुनाव आयोग ने यह आदेश जारी कर दिया है कि जो लिस्ट है आरक्षित सीटों की वो भी जारी की जाए, कितना समय लग सकता है सर वो लिस्ट आने में?
नहीं नहीं, कुछ नहीं है, कोई नया लिस्ट नहीं आना है। अभी हमने कानून बनाया है, आ, आपको 24 को ये कानून बना है बिहार विधानसभा के माध्यम से, उसमें कोई आरक्षण में छेड़छाड़ नहीं करनी है।
जी। जी।
तीन हजार से अधिक उन्नीस सौ इक्यानवे के जनगणना के हिसाब से यदि वोटर हैं तो वो पंचायत एग्जिस्ट करेगा, और यदि पंचायत का राजस्व मुख्यालय चला गया है नगर में, तो जो सबसे बड़ी आबादी है दूसरा, उसके उस गांव में उस पंचायत को माना जाएगा। इसलिए वो प्रोसेस है। ये काम हम लोग पिछले एक दो महीने से कर रहे थे, क्योंकि कानून नहीं बना था जिसके चलते हम एक्ट नहीं कर पा रहे थे, तो कानून हम लोगों ने बना दिया जिसके तहत जो पंचायती राज में जो छेड़छाड़ होंगे उसमें आरक्षण के रोस्टर का कोई बदलाव नहीं होगा, क्योंकि हम 10 साल में रोस्टर बदलते हैं तो आगे की प्रोसेस होंगे, चुनाव के बाद होंगे, लेकिन आज कोई भी आरक्षण में छेड़छाड़ नहीं होगा,
मतलब ये बिल्कुल। चुनाव के बाद मतलब ये तय माना जाए कि जिन सीटों पर पहले से जो आरक्षित सीटें थी महिलाओं के लिए उन पर वही रहेगा। मतलब मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जैसे किसी सीट पर पहले से महिला आरक्षित थी तो क्या वो जनरल में आएगी, उसमें बदलाव होगा या उसी तरीके से?
एक इंच भी आरक्षण में बदलाव नहीं होगा। जो जिस तरह के स्वरूप में है, दो टर्म के लिए जिस तरह कानून बने हुए हैं वो बना रहेगा।
तो मतलब जो जितने भी प्रतिनिधि हैं, जनप्रतिनिधि जो इस चुनाव में लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, वो तैयारी जारी रखें, आप ये कह रहे हैं सर?
नहीं नहीं, एकदम चुनाव तो होना ही है, इसमें कहाँ दो मत है।
बिल्कुल।
पूरी तरह तैयार रहे हम तो, सरकार तैयार है, जैसे ही सक्षम न्यायालय के माध्यम से आदेश आते हैं तुरंत के लिए चुनाव कराने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो प्रक्रिया जारी है, सरकार की तरफ से तमाम तैयारियां हैं वो चल रही हैं और हाई कोर्ट में मामला है, जैसे हाई कोर्ट का निर्णय आता है, राज्य चुनाव आयोग और केंद्रीय चुनाव आयोग का फैसला अपने उस तरीके से होता है, उस तरीके से चुनाव कराए जाएंगे। कैमरा पर्सन ए कुमार के साथ अविनाश पांडे, dtvbharat.